नमस्कार दोस्तों, एजुकेशन study circle में आपका स्वागत है। तो मेरा एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जो बार बार आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर मेरा बैलेंस नहीं आया है, मेरा डाटा फाउंड नहीं हो रहा है और मेरा आधा फीस आया, तो कृपया करके इस वीडियो को पूरा देखिए। लेकिन इससे पहले जिन्होंने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। जो आप कमेंट करके बार बार पूछ रहे हैं तो उसकी हम सारी जानकारी देंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम बताते हैं कि बहुत लोगों ने पूछा हमसे कमेंट करके कि सर मेरा फीस मतलब हमको सिर्फ scholarship मिला है और फीस रिफंडेबल नहीं हुआ है, मतलब फ़ीस हमारी नहीं आई है। तो उनके लिए क्या है कि जिनकी अगर फ़ीस नहीं आई है तो वो परेशान ना हो। यूपी सरकार ने ये घोषित कर दिया था, मतलब कि दिसंबर से ही पहले उन्होंने ये बता दिया था नवंबर और दिसंबर के न्यूज़पेपर में कि जिन लोगों का इस बार scholarship है सबको scholarship दी जाएगी, साथ ही साथ उनका फीस भी रिफंडेबल होगा। अब ये आवश्यक है कि भाई अगर आप लोग का फीस आ चुका है तो कोई परेशानी नहीं। सेकंड मीटिंग का भी scholarship आना चालू चालू हो गया, बहुत लोग का फीस रिफंडेबल आ चुका है और उन्होंने हमको मैसेज करके बताया भी है कि हमारा सर फीस आ चुका है, फीस रिफंडेबल भी हो, हो रहा है, तो उसके लिए परेशानी नहीं। अगर भाई जो भी scholarship था, जैसे कि अगले साल फंड कम थे इसलिए सबका नहीं आया था, लेकिन इस साल फंड दो गुना है scholarship का फंड, और हो सकता है कि सभी को scholarship के साथ साथ फीस रिफंडेबल भी होगा। ये निश्चित है कि होगा ज़रूर, लेकिन हो सकता है कि लेट हो कुछ, क्योंकि बहुत लोग का scholarship आ चुका है, scholarship आ चुका है तो उनका सेकंड पेमेंट भी आना चालू हो जाएगा। बहुत लोगों का सेकंड पेमेंट आना चालू भी हो गया है, तो आप परेशान ना होइए। दूसरी बात, बहुत लोगों ने ये कहा कि सर हमारा डाटा फाउंड नहीं हो रहा पी एफ एम एस पे, जिसे बहुत लोग चेक कर रहे हैं पी एफ एम एस पे डाटा फाइंड नहीं हो रहा। जैसा कि हम आपको बता दें, सबसे पहले हम कई बार कह रहे हैं कि आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी स्कॉलर संबंधित, scholarship संबंधित, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप एक ही वीडियो पूरा देखिए, कई वीडियो देखने से अच्छा है कि एक ही वीडियो देखिए, scholarship की पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दूसरी बात, जिनका डाटा फाउंड नहीं हो रहा है, जैसा कि हम बता दें पी एफ एम एस की साइट जो है बहुत ही स्लो हो गई है। अभी हम आपको चेक करके दिखा दें, क्योंकि उस पर बैलेंस तो शो करने के बाद जिनका बैलेंस आना भी चालू हो गया है वो इस समय पी एफ एम एस पे शो ही नहीं कर रहा। आप अगर चेक करेंगे देखेंगे पी एफ एम एस पे बैलेंस नहीं शो कर रहा और बहुत लोग का डाटा नॉट फाउंड बता रहा है। तो उसमें इस समय देख रहे हैं बहुत लोग यूज करने के कारण ये पी एफ एम एस क्या हो गई, साइट स्लो हो गई है। दूसरी बात, बहुत लोगों का करेक्शन रुक गया है। आपने पूछा कि सर मेरे में मोबाइल नंबर गलत है, तो मोबाइल नंबर बहुत लोगों ने हमसे मैसेज करके पूछा कि सर ए, कि रिप्लाई दीजिए सर कि मोबाइल नंबर गलत है हमारा।
तो मोबाइल नंबर गलत होने से कोई बात की दिक्कत नहीं है, आपका मोबाइल नंबर गलत है तो उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं। अगर आपका बैंक अकाउंट, बैंक नंबर मतलब कि और अगर ये सही है, मतलब कि जहाँ पे आपका बैंक जो है, बैंक का नाम, बैंक अकाउंट सही है, तो आपके डायरेक्ट बैंक में पैसा चला जाएगा। बैंक मतलब कि मोबाइल नंबर से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, जैसा कि हम बता दें। दूसरी बात, जो लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हैं तो उसके लिए डरने की कोई बात नहीं, उनका scholarship हंड्रेड परसेंट आएगा, आप परेशान ना हो। इस बार तो सभी की scholarship आएगी। बहुत लोग पूछ रहे हैं सर ओबीसी की scholarship नहीं है, तो ओबीसी के बारे में हम लोग चर्चा कर लें। जैसे ओबीसी के जितने भी विद्यार्थी हैं वो परेशान ना हो, ओबीसी के भी सारे बैलेंस आएंगे, क्योंकि ओबीसी का बैलेंस अब आना चालू हो गया है। जैसा कि हम बता दें कि जनवरी के 28 जनवरी से ओबीसी की scholarship और फीस रिफंडेबल भी हो रही है, लगातार हो रही है। बहुत लोगों ने भी हमको कहा सर thank you, जिन्होंने जो जान रहे हैं तो वो उनकी scholarship पूरी आ रही है। scholarship के साथ साथ फीस रिफंडेबल भी होना, पहले उनका भी scholarship आया था, फीस रिफंडेबल भी हो रहा है। तो आप पूरी जानकारी ले, जैसे बहुत लोगों का अभी तक भी संचय में कि मेरा फॉर्म गलत है, सही है, रॉन्ग है, तो आप उसके लिए परेशानी नहीं। हमने कई बार अपने वीडियो में बताया कि अगर आपको फॉर्म अपना देखना है तो आप कैसे देखेंगे। तो सबसे पहले आप, हमने बताया कि पहले ये छात्रवृत्ति scholarship, जैसे अगर आपको वो करना है scholarship dot U P dot N I C dot in पे क्लिक कर लीजिए, मतलब गूगल पे सर्च कर लीजिए। जब सर्च करेंगे तो ये आपका पूरा मैसेज ओपन हो जाएगा। फिर यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, जैसे देख रहे हैं यहाँ पे मोबाइल से ही चेक करना है। यहाँ पे देखेंगे माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के नीचे एक है हरे रंग का बार है, उस पर क्लिक कर दीजिए। उस मेनू पे क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स खुल जाएगा। जैसे होम है, स्टूडेंट है, लॉगिन है, रिपोर्ट है, स्टेटस है, कंटेक्ट है, हेल्प है। तो आप कुछ नहीं, आप ये जानते रहिए कि हमको जो है स्टेटस पे चेक नहीं करना है। क्यों स्टेटस पे चेक नहीं करना है? क्योंकि स्टेटस जो शो हो रहा है वो अगले साल का शो हो रहा है। अभी इस पे साइट ने पूरी तरीके से परफेक्शन नहीं किया है कि जो आपको स्टेटस शो करे। तो सबसे बात आपको रिपोर्ट अपनी जानी है। जैसे आपको क्या करिए, आप स्टूडेंट पे क्लिक करिए। सबसे पहले आप स्टूडेंट पे क्लिक कर दीजिए। स्टूडेंट पे आप क्लिक करने पर जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन, जिनका न्यू रजिस्ट्रेशन तो ये होगा नहीं। प्री मैट्रिक फ्रेश लॉगिन, जो अगर कक्षा नाइन से दस, दस तक है, जो फ्रेशर हैं वो अपना चेक कर सकते हैं वहाँ से कि उनकी जो फॉर्म की प्रोसेस है वो कहाँ पे है, वो कैसा है, कि सही हुआ है कि गलत हुआ। अगर अपने फॉर्म की जानकारी लेना चाहते हैं तो वो चेक कर सकते हैं। दूसरा है जो रिन्यूअल है, जैसे कक्षा दस में पहुंच गए उनका रिन्यूअल होगा तो वो रिन्यूअल के तरीके से चेक कर सकते हैं, प्री मैट्रिक रिन्यूअल। फिर पोस्ट मैट्रिक इंटर वाले अपना चेक कर सकते हैं, post matric inter intermediate login renewal. इसी तरह अपना चेक करके आपकी फॉर्म की पूरी जानकारी ले सकते हैं, मतलब कि हमारा फॉर्म सही है गलत है। अब बहुत लोगों ने हमसे पूछा कि सर हमारा पासवर्ड जैसे बहुत लोग पूछ रहे हैं कि पासवर्ड फॉरगेट हो गया है, तो पासवर्ड अगर आपका फॉरगेट हो गया, बहुत लोगों ने, बहुत स्टूडेंट ने पूछा कि सर मेरा पासवर्ड नहीं मिल रहा है, तो पासवर्ड फॉरगेट है तो आप किसी भी, जैसे आपका क्या है, ग्यारह है, बारह है, टेंथ है, नाइन्थ है, टेंथ है, इलेवन है, या आईटीआई है, या डिप्लोमा है, पॉलिटेक्निक है, जो भी है, जैसा भी है, जैसे कि नौ से दस तक आप पॉलिटेक्निक भर सकते हैं और फिर उसके बाद प्री मैट्रिक भर सकते हैं, तो इसी तरह आप भर सकते हैं। ठीक है, आप देखिए इसमें क्या है, आपको करना क्या रहेगा, आप इसमें से post matric sorry PostMatric जैसे कक्षा नौ दस हैं तो जैसे कक्षा नौ दस के ले लें या तो इंटर तक का ले लें, इंटर का ही ले लें, चाहे आईटीआई हो, चाहे चाहे बीटेक हो, चाहे पॉलिटेक्निक हो, तो वो अपना क्लिक करेंगे रिन्यूअल पे। जैसे जिनका रिन्यूअल है रिन्यूअल क्लिक करें, या तो फ्रेशर है तो फ्रेशर पे हम क्लिक कर दे रहे हैं। जैसे ही फ्रेशर पे क्लिक करेंगे, जैसे आपका पासवर्ड खो गया है, तो जैसे ही अगर आपका पासवर्ड खो गया है तो देखिए यहाँ पे दिया है फॉरगेट पासवर्ड PostMatric या फॉरगेट पासवर्ड प्री मैट्रिक, जो भी है आप इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ से आप अपना पासवर्ड डाल सकते हैं। तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है 2018-17, जैसे रिन्यूअल वालों का, तो जन्मतिथि डालिए, हाई स्कूल बोर्ड डालिए, उत्तीर्ण वर्ष डालिए, रोल नंबर डालिए, कैप्चर कोड डालिए, जिससे आप अपना पासवर्ड आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। जो ये बहुत बच्चों ने पूछा कि हमारी प्रॉब्लम है, तो ये इनकी जानकारी अब समाप्त हो गई। तो हम आते हैं नेक्स्ट पे। अब आते हैं बैलेंस की बात पे, जिनका कह रहे हैं कि बैलेंस मेरा सर नहीं फाउंड हो रहा है। जैसे कि बहुत लोगों ने हमसे ये कहा कि बैलेंस नहीं आ रहा, तो दूसरी बात हम कॉल कर रहे हैं, कॉल नहीं उठाया जा रहा, तो कॉल के लिए हेल्प नंबर है, आप हेल्प नंबर कंटेक्ट अस पे जाइए, तो यहाँ पे देखिए कुछ कंटेक्ट नंबर दिए हैं, जैसे यहाँ पे दिया है पी के त्रिपाठी का ये नंबर है, जैसे कंटेक्ट डिटेल में जैसे बहुत लोगों ने नहीं है तो यहाँ पे देखिए कंटेक्ट मतलब पी के त्रिपाठी निर्देशक पूर्व दस में उत्तर छात्रवृत्ति वह प्रदेश व अंदर के प्रवेश के प्रदेश के अंदर, तो यहाँ पे इनका नंबर दिए प्रातः दस बजे से बारह बजे तक। तो दस बजे से जैसे बहुत लोगों ने किया सर हम फ़ोन लगा रहे हैं, फ़ोन नहीं उठाया जा रहा है, तो यहाँ से आप फ़ोन लगाइए। यहाँ से फ़ोन लगाएंगे लिए दस बजे से बारह बारह बजे तक, अवकाश के दिनों में छोड़कर, मतलब यहाँ से अपना कॉल करेंगे तो आपको कॉल हो जाएगा। फिर सिद्धार्थ मित्रा छात्रवृत्ति अधिकारी नोडल के हैं, यहाँ इनका भी है, इनका भी आप यहाँ इन दोनों का एक ही नंबर है, इस पर आप कॉल करेंगे तो आपको जानकारी मिलेगी। फिर यहाँ पे दिए पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश, ये टोल फ्री नंबर है, आप one eight zero zero one eight zero five one three one पे। फिर ये ये भी दिया है श्री अजीत प्रताप सिंह उप निर्देशक हैं, इनके पास भी आप कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे दिए अल्पसंख्यक कल्याण, तो जो अल्पसंख्यक के विद्यार्थी उस पर कॉल कर सकते हैं और अपने फॉर्म की पूरी जानकारी ले सकते हैं कि पैसा आएगा कि नहीं। आपको कहीं नहीं जाना है, अपने घर पे ही आप अपनी सारी जानकारी ले सकते हैं कि पैसे के बारे में पूरी जानकारी। ये तो गारंटी है कि आपका पैसा इस साल आना ही आना, अगर आपके फॉर्म में कोई भी गड़बड़ी ना होगी तो हंड्रेड परसेंट आपका पैसा आना ही आना है। तो ये देखिए पूरी जानकारी हम आपके सामने प्रस्तुत। अल्पसंख्यक के राघवेंद्र प्रताप सिंह संयुक्त निर्देशक, तो ये दोनों आप कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। बहुत लोगों ने पूछा कि सर कांटेक्ट नहीं हो रहा, तो यहाँ से आप कॉल करिए, डरिए मत, कॉल करके आपको पूछना ही है सर मेरा फॉर्म ये है, इसमें ये दिक्कत, तो वो आपकी पूरी समाधान बताएंगे क्या आपको करना है। ठीक, अब दूसरा नेक्स्ट बात आते हैं।
अब जैसे कि बहुत लोगों ने कहा पी एफ एम एस में हमारा मैसेज नहीं आ रहा, पी एफ एम एस पे सर हमारा डाटा नॉट फाउंड, तो इसके लिए कोई परेशानी नहीं। हमने फिर से बता देना है कि अगर आपका डाटा फाउंड नहीं हो रहा तो इस समय साइट बहुत स्लो चल रही है। तीसरी बात, बहुत लोगों ने कहा सर हमारा मैसेज आ गया, जैसे हम मैसेज वाला कल भी बताए थे, जैसे कि हम दिखा दें आपको मैसेज का, जैसे इनका मैसेज आ गया ये आपका कि अगर ये मैसेज आ गया है तो ये अगर मैसेज जिन विद्यार्थियों पर आ गए उनका डाटा नॉट फाउंड बता रहा हमारे सर मैसेज आ गया, तो ये परेशान ना होइए कि आपका scholarship हंड्रेड परसेंट आएगा, ये विथ गारंटी है। आज हम कह रहे हैं आप पंद्रह दिन तक वेट करिए, अगर आपका scholarship ना आए तब कहिएगा, पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपकी scholarship आएगी। scholarship आएगी, ये फरवरी के लास्ट तक आ जाएगी आपकी scholarship, उसके लिए परेशान मत होइएगा। जिनके पास ये scholarship का मैसेज आ गया, जिनका scholarship का मैसेज नहीं आया है वो जैसे कि हमने बताया कि स्कूल द्वारा एक नंबर दिए गए, स्कूल में सारे, सारे स्कूलों कॉलेजों में नंबर दिए गए, इंस्टीट्यूट में जितने भी आईटीआई के विद्यार्थी हैं या पॉलिटेक्निक के विद्यार्थी हैं या बीटेक कर रहे हैं या बीएड कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं, उनके कॉलेज में एक कोड दिया, एक नंबर दिया जाता है। अगर वो स्कूल वाले आपको नंबर देते हैं तो उसमें आपको क्या करना रहता है, कॉलेज कोड टाइप करिए और रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करके सेंड कर दीजिए, और जैसे ही सेंड करेंगे आपके पास ये मैसेज आ जाएगा। आपके पास अगर मैसेज आ गए your UP scholarship registration number verified by district scholarship committee, तो आप चेक करके अपनी पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और आपका अगर ये मैसेज आ रहा है तो आपकी scholarship हंड्रेड परसेंट आनी तय है। दूसरी बात हम आपको बता दें तो ये जो पूरी जानकारी थी, जिनका भी प्रॉब्लम है ये पूरा समाधान आपको हम बता दें कि आपको कोई भी परेशानी होनी नहीं है। योगी आदित्यनाथ ने, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने ऐलान साफ तौर पे कह दिया था कि इस बार जो scholarship है सभी को मिलनी तय है, ऐसा कोई भी बंदा नहीं होगा जिनको scholarship ना मिले, ठीक है। और हमको बता दें, जैसे कि आप कह रहे हैं कि सर जो डाटा नहीं फाउंड बता रहे हैं, हम आपको, आपको साइट चेक करके दिखा दे रहे हैं। जैसे हमने यहाँ पे गूगल सर्च कर रहे हैं और यहाँ पे P F M S, P F M S पे अगर क्लिक कर रहे हैं, देखेंगे इसकी साइट चल ही नहीं रही, तो डाटा फाउंड कहाँ से होगा। इस समय साइट पर अगर हम क्लिक कर रहे हैं, देखिए इसकी साइट चल गई, मान लीजिए चल रही है, बहुत अच्छी बात है। आज देखिए अभी तक कल तो, तो नहीं चल रही थी। एडवांस पे आप जाइए, जैसे अगर इसका जिसका ये शो हो रहा है, क्योंकि साइट इस समय बहुत स्लो, तो एडवांस पे क्लिक करिए, फिर यहाँ पे proceed to P F M S पे क्लिक कर दीजिए, जैसे कि ये देखिए शो हो गया। फिर यहाँ पे जाइए नो योर पेमेंट पे क्लिक कर दीजिए, तो जैसे ही पेमेंट पे क्लिक करेंगे, देखिए ये अभी भी स्लो ही चल रहा है, देखिए नहीं तो यहाँ पे अब तक आ जाता। बैंक का नाम अगर आ जाता है तो अच्छी बात है, बैंक का नाम इसमें देना पड़ेगा आपको। इसमें अगर चेक करना है तो आपके पास हमने फिर से बता दे रहे हैं कि इसमें आपको बैंक का नाम आपको आना चाहिए। दूसरी बात, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है वो याद रहना चाहिए। बैंक अकाउंट नंबर एक बार डालेंगे, फिर दो बार डालेंगे, फिर कैप्चर कोड डालेंगे, फिर सर्च करेंगे तो आपके बैंक में अगर अकाउंट है तो आ जाएगी। दूसरी बात, बहुत लोग कह रहे हैं प्रोसेस में है, तो जिनका प्रोसेस में है वो भी बेफिक्र रहें। अगर जिनका प्रोसेस आ गया है तो वो आज नहीं दो तीन दिन के अंदर आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी।
लेकिन ये साइट बहुत ही ज़्यादा स्लो चल रही है, देख ही रहे हैं खुल नहीं रहा है। तो जैसा कि हमने आपको बता दिया, तो ये प्रॉब्लम है। अगर अगर कोई भी और भी प्रॉब्लम है तो आप हमको कमेंट करके बताइए, और कमेंट करके बताइए कि हमारे में ये प्रॉब्लम है, तो हम उसका अगर जो भी हमको सोल्यूशन मालूम रहेगा हम आपको बताएंगे, जैसा कि हमने बता दिया। इस वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको पूरी जानकारी निश्चित मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, यहीं से हम अलविदा लेते हैं। लेकिन इससे पहले जिन्होंने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और भी जो भी जानकारी आपको चाहिए तो हमें आप कमेंट करके बताइए, हम आपको पूरी जानकारी देंगे। ऐसा बेफिक्र रहिए कि आपकी scholarship नहीं है, इस बार सारे लोगों की scholarship आना तय है। तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर जिन्होंने अभी हमारा तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो भी दिक्कत है स्कॉलर संबंधित, scholarship संबंधित, वो हमको कमेंट करके बताइए, तो हम उनके लिए एक नया वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो अलविदा लेते हैं सब।